नए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें। अपनी ही करनी कफल हैं नेकियां रुस्वान्यां आपके पीछे चलेंगी आपकी परचान्यां आपके लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें। आपके लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें। आपके लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें। महीने साथ गुजरते जाएंगे हम प्यार में जीते, प्यार में मरते, जाएंगे, जाएंगे अब्दोल, स्टार्ट कर कमाले उस्ताद, परकुर्दार, यहां जवानी का जोर नहीं चलता, तजुर्बे का जोर चलता है, तजुर्बे का कमभख जादुगर है यार, गाड़ी को हाथ लगाना तो एक तरफ, गाड़ी के पास से गुजर जाए, तो गाड़ी माशुक की तरह चलने लगती है, सच कहती है यार साइब जी, जी, साइब जी, साइब जी, दिख्रा, साइब जी, आठें कुष्खणगडी छे, कुष्खणगडी, कुष्खणगडी? तमारी आज नी ओवर्टाइम नक्की थेगई आशीटाराम छे शेट लग्मी नायन नू ड्राइवर शेजी नी काड़ी खराब थेगई एनि साथे बंगला उपर चला जा मु मान रोकड़ा मिलेगा नहीं बाबाजी आज में ओवर्टाइम नहीं करूंगा तो बोले शेडिक रहा त्यू ओवर्टाइम का बादशा सॉलिट पार्टी को नहां बोलता है तारी तबे तो चीखे नहीं पावाजी रोज तो आपना वक्त बेचता ही हूं आज श्राम का वक्त मैंने अपने लिए रखा है थोड़ा सा अपने लिए जीना चाहता हूं जादा शादी के 25 साल मुभारक हो तुम्हें भी इसमें क्या है जोड़ो भी क्या कर रहें बच्चे देख रहे हैं बच्चे कहा हैं सब लोग पिक्चर गये हैं पिक्चर? तो घर में सिर्फ हम दोनों है आज का ये शुब दिन और ये तनहाई पिक्चर वाले तिरा जवाब नहीं क्या देख रहे हूं तुम्हारी किस्मत की लकीरों को देख रहा हूं जो घर गरस्ती की दौर दूप में ठीकी पड़ गई और गहरी हो गई है किशन मेरे किस्मत तो तुम्हारे माथे पे चमक रही है पचीज साल कुजर गए लगता कल की बात है लगता की दिन महीने साल गुजरते जाएंगे हम प्यार में जीते प्यार में मरते जाएंगे देखेंगे देख लेना देखेंगे देख लेना दिन महीने साल गुजरते जाएंगे हम प्यार में जीते प्यार में मरते जाएंगे देखेंगे देख लेना देखेंगे देख लेना दिन महीने साल गुजरते जाएंगे हम प्यार में जीते प्यार में मरते जाएंगे देखेंगे देख लेना देखेंगे देख लेना दिन महीने साल गुजरते जाएंगे तुम को हम्मी मान लिया रब तुम जानो तुम को हम्मी मान लिया रब तुम जानो हम ये जाने बाकिर सब तुम जानो क्या कहना है क्या नहीं अब तुम जानो तुम जो को होगे हम वो करते जाएंगे हम प्यार में जीते प्यार में मरते जाएंगे बेके इंगे बेके लेना बेके इंगे बेके लेना कर दो कर दो दुख सुख का साथी हो जी हाँ जी तुम्हें बनाया है हमने जीवन का साथी हाँ जी तुम्हें बनाया है दिल की नईयो का मोजी तुम्हें बनाया है इस पार से उस पार करते जाएंगे हम त्यार में जीते त्यार में मरते जाएंगे देखिए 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 जलील कभी ने हमारे बार-बार कहने पर भी तो अपनी हरकतों से बाज रही आया जाड़ी शट अप तेरी शैपर ही यह अपनी आउकाद भूल बैठा है एक हकीर मेकैनिक जिसकी तकदीर हमारी मोटरों में अपनी रोटिया ढूनती भिरती है उसकी ये मजाल हरामजादे मेरी जानता है मैं तरे नाम और निशाद बिटा जूँगा जर्ड़ जर्ड़ी दर्वादा खोलिए नादी सिर्ड जी मेरी रादा कहा है मैं उसे लेने आया हूँ पागल नमन आउता किशन खोश्मया तुम चाहो तो अपने हाद से अपनी किसमत लग सकते हो मैं आपका मतलब नहीं समझा आव मेरे साथ जर्ड़ दॉलर से जिंदगी का हर जजबा हर लबा खरीदा जा सकता है इस छोटे से कागज में महबद तो क्या इंसानियत मी जजब होकर रह जाती है ब्लैंक चेक है जो चाहो बरलो जो चाहो बरलो हाँ जो चाहो बरलो से जुगर किशोर का चेक कभी डिसानल नहीं होता हाँ जो चे कभी डिसानल नहीं होता जो जो चुगर किशोर घजब खरीजड़ लो सेट, अपना अच्छे को अनर करो सेट, तुम इने तो कहा था, जो चाहो बढ़ लो अपना चेक अनर करो सेट, मुझे मेरी राजा देदो वीरू, इस कुट्टक जख्यमार का खेस भार भेग दो, देजो इसे अपना चेक अनर करो अपना चेक अनर करो अच्छे करो दो करो है लादा, उन, उन्या? आपना सब कुछ छोड़के तुम्हा अरपास बढ़ी किश्व मैं अपने घर आ गई मैं अपने घर आ गई कि अपने घर आ गई तेरी सेवा में तो भक्तों की श्रदा है अरे पगले इतना मान समान तो लोग आजकल भगवान को भी नहीं देते हैं मेरे भगवान तो आप ही हैं बबुजी आपका मेरा संबंदी क्या था मैं अनात लावारिस घरों की भीड़ भाड में आपने मेरा हाथ पगड़ लिया वर्ना मैं तो कपकखो चुका होता बस इनी चर्मों में मेरा जीवन निकल जाए तो मुझसे भागेशाली और कौन हो सकता है मैं तेरा मेरा नाजाने कौन से जनम का नाता है पापुजी सेवक जरा मेरा तॉलिया लाना मा आज गोबी के परहटे बना मैं नाश्ता नहीं ब्रंच करके जाऊंगा अच्छा चंदर भाया तॉलिया सेवक जर इस्टोव में घासले डाल दे जी अच्छा रमेश बहू अब तक सो रहे हो क्या सेवक जराउन जी से मेरी साड़ी जरूर ले आना अच्छा भावे मुझे तो इस भरे घर में सिर्व एक सेवक की नजर आ रहा है हर मोटर की तरह इसका भी तो अपना होस पावर है जादा लोड डालोगे तो इंजन ब्रेकडान हो जाएगा और अगर इसने खटिया पकड़ लीना तो कोई सेवा करने वाला नहीं बाभुजी इसलिए मैं खटिया पर नहीं जमीन पर सोता हूँ अरे बाई चंदर जे कल रात की पिक्चर कैसे लगी इंटरोल तक तो बहुत ही अच्छी थी उसके बाद तो लेट ही गई लेट गई ना बस यही तो आज कल के डिरेक्टर मार खा जाते हैं यह लोग कि इतनी महंगाई में किस तरह खर्चा बचा बचा कर थोड़े से बादाम तुम्हारे ले लाती हूँ वह भी लड़कों को खिला देते हो अरे बादाम खाने की उमर इन बच्चों की है हमारी नहीं मुगलो यह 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 आ रुमेश जी तोनी नौकरी का इंट्रिव्यू कब है पिताजी आज 11 मुझे मेरा आशरवाद तुम्हाले साथ है बगवान तुम्हे कामलाभी देगा थैंक यू चलिए बाबुजी क्यों भाई को समझ में आया क्या खराभी इसमें मिस्टर अफ्तार कृषिन हार दूसरे दिन बिगड़ जाती है जर अच्छी तरह देख लो देख लिया सेट जी बीमारी पकड़ में आगई हाई डैडी वेरी वेरी बॉर्निंग ती बॉर्निंग माई दिया रेनो आज नाश्ता आप ही कीजा मैं कॉलिष्क लिए बहत लेठ हुगी हूँ सिताराम गाड़ी निकालो मुंसाम आपके अपनी गाड़ी तयार होगी वाउ मेरी गाड़ी तयार होगी ताट्स नाइस थेंक्यू थेंक्यू वेर्मच मैकनिक साफ इसमें थेंक्यू क्या बात है यह तो मेरी ड्यूटी है हलो हलो चंदर चंदर इस कंबख्त मील को क्या हुआ कि आती ही नहीं और तुम्हारी याद है कि जाती ही नहीं महुबा मांडवा मगई बनारस बंगला देशी पूना लोगे कौन नमूना बाबू लोगे कौन नमूना तनी और लगा देव चूना यह लो लो जयरामजी का उतार भया जयरामजी की जयरामजी की रामदुलारे हाते में लिख तो लिख लेंगे भया लिख लेंगे असलाम वालेकूं असलाम रशीद मिया रामदुलारे जल्दी से पान लगा दो रशीद मिया कहा रहते हो आजकल इद के चान हो गए मैं तो कहता हूं दोस्तों को भी भूल गए हो अरे अपने आपको भूल सकता हूं मगर तुम्हे नहीं भूल सकता रही मिलने मिलाने की बात तो यार अवतार सास लेने की भी फुर्सत नहीं अब खुदा तुम से क्या चुपाना वह हमारे साफ़ादे अनौर है ना वो जो दुबई में रहते हैं जी हां खत तो बराए नाम लिखता है मगर ड्राफ पर ड्राफ बेजे जा रहा है दो हधार पांच हधार दस हधार तो फिर ही कहो मिया रोजीद बग्रिद मना रहा है वह तो ठीक है भाई खुदावन करीम अनौर मिया के रोजगार में और वरकत ने मगर जान तो मेरी आफ़ते पड़ गई राज दिन की दोड़ दूप खुदा की पना बैंक का हिसाब किताब घर का जमा खरेज मकान दुकान सामान सारी जिम्मेदारी इस दिसमें नातवाम पे पड़ गई और व आमा तुम सुनके हरान रह जाओगे जेवर कहने भी मेरे ही पतान के बनवाती है अब खुदा बड़ी खिदमत गुदार बहु मिली है अब और क्या चाहिए बेटे तेरा बुड़ापा तो सुदर गया अरे बुड़ा होगा तु अब ही तो मैं जवान हूँ अरे चाहिए अलवाई के वहां से गुजर रहा था कमद गरम गरम इमर्तिया तल रहा था पस राल टपक पड़ी सब उठा रहा हो जाओ शुरू हां इसमें क्या है एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट ये हमारी बहु के लिए थैंक्यू पिता जी ये रमेश के लिए और मेरे आसदी और एक मिनिट और ये पैंट का कपड़ा तुमारे लिए ठैंक्यू और ये शर्ट का कपड़ा सेवक के लिए ठहक्यू बाब जी और ये हमारी एक लौती पतनी लादा देवी के लिए अरे थैंकी तू बोलो अपने लिए क्या लाए वो एक बहुत बड़ी सर्प्राइज है दिवाली के दिन पहनूंगा अरे लोग देखते रह जाएंगे वह पिजा जी यह तो बहुत ही बड़ी है वह इसी बात पर गरम गरम चाय हो जाए तो यह पहनोगे दिवाली में मैं तरस कई कभी अपने लिए भी कुछ ले आया करो बक्से में रखने के लिए अरे दिन वर्दी में गुदर जाता है रात कुर्टे पैजामे में जमाना तो इन बच्चों का है चार जगा उठते बैठते हैं अरे आफतार किशन के बेटे हैं कोई ललू पंजू के नहीं कि मां पिताजी मुझे नौकरी मिल गई अरे मुबारको मुबारको भईया कब जॉइन कर रहा है पहली तारिक से लेकिन पिताजी दो दिन के अंदर हमें पांच हजार रुपया सेक्योरिटी डिपॉजट बैंक में भरना पड़ेगा पांच हजार रुपय इतने पैसे कहां से आएंगे तू फिकर क्यों करती है उपरवाला है ना सब ठीक हो जाएगा सब ठीक हो जाएगा आदावर्द है क्यों मिया आज रास्ता कहते भूल गया है रशीद मिया एक बहुत जरूरी काम से आया हूं मंदा हजेर हुकम कीजिए चरे तस्लीम खम है मुझे पांच हजार रुपया चाहिए रमेश की नौकरी पक्की हो गई है डिपासिर बरना कब तक बरना कल तक रुस्तम बाबा आमदाबाद कहें आते लोटा दूगा अरे लोट आने की बात छोड़ो अवतार मियां तुमने आने में थोड़ी सी देर कर दी बाखुदा दस हजार रुपया अंदर फादल पड़े थे अभी अभी अमजद भाई आये वही हमारे साले साहा उन्हें जरूरत थी मैंने उठा कर दे दिये अब तो बड़ी मुश्किल हो गई हम देखो अतार आप तो ही की शकल है तुम कहते हो तो मैं अभी अमजद के पास जाता हूं और रुपय वापस ले आता हूं अरे वह कही और ते बंदोबत कर ले तुम्हारा काम होना चाहिए नई रशीद मिया रिष्टदारी का मामला है तुम मेरी फिकर मत करो उपर वाला कही न कहीं से मेरा इंतजाम करी देगा अच्छा मैं चलता हूं अरह भी चाय तो पीते जाओ तिर किसी दिन खुदा अफिस कि आमान अल्ला अब्बा मियाओ क्या है बहू यह आप क्या उठाला है अपनी शकल की सब्सेतरकारी और यह कीमा आप से कितनी मर्तबह का है कि कीमा ज़रा बारिक करवा के लाया कीजिए पीमा तो बारिक ही करवाया है बहू यह बारिक है अल्ला की पना खाने पीने में तो नजर बड़ी तेज है और बाजार लाने में कमजोर हो जाती है मेरी तौबा एक आत काम क्या कर देते हैं दस काम भिगार देते हैं जा कहा रहे हैं हिसाब में एक रुपया कम है वो कहा है वो बहु मैं अपने लिए पान तंबाकु लेया था खुदा खैर करें दुनिया भर की बुरी आदते पड़ी हुई है आपके खर्चा है कि शैतान की आज मैं तो तंग आ गई हूं आपके बेटे तो बैठे आया आराम से दुबै में और मुसीबत मेरे गले बांग गए हैं करें आराम से खर्चा है आप कि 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 अभी प्रॉलो आजीब हूँ तुझे खुशकबरी सुनाना तो भूली गया खुशकबरी हां मैंने बर की चुटी मिली बाबाजी से बस तैयारी शुरू कर दो पहले शिमला जाएंगे फिर चंडीगर दिल्ली का लालकिला आग्रे का ताजमहल हैंदरबाद का चार मिनार बरसों से यह सब मैं यही से देख रही हूँ जब भी मुझसे कोई काम होता है सारे हिंदुस्तान की सेर कराने लगते हो बोलो क्या काम है यह कंगन मुझे देता है कंगन हाँ एक मेने में वापिस कर दूँगा नहीं मैं इन्हें नहीं दूगी सुनो तो मैं हर्गिस नहीं दूगी माजी की निशानी हैे रमेश में निशानी है पगली यह समय किसके लिए महांग रहा हूं याद है रमेश की क्या हालत होगई थी अन्नामनासर मेश माट के मुंमे आखrenoगा में या यह माजी अकरी सास ले रहा था कितनी विहानक थी वो रात दॉक्टर सार, मैं बच्छ नहीं कर सकता नहीं, यह नहीं हो सकता तुम उझे छोड़के नहीं जा सकता मेरे लाग कुछ भी करो, मेरे बच्चे को बचा लो अगर इसे कुछ हो गया, तुम्हें कभी माफ नहीं करूँ भी क्या क्या नहीं क्या मैंने, डॉक्टर, हकीम, वैद, कहा का नहीं गया मैं अब कहा जाओ मैं, किसका दर्वाजा खटकटाओं मा का दर्वाजा मा का दर्वाजा? हाँ ओतार, व्याशनु देवी का दर्वाजा खटकटाओ बिना कुछ खाए बिना कुछ पिए इसे मा के चर्णू में ले जा उसके दर्बार से आज तक कोई निराश नहीं लोटा माता जिन को याद करें वो लोग निराले होते हैं माता जिन का नाम स्कारे क्रिस्मत वाले कोते हैं जलो गुलावा आया है हाचा जे बुलाया है चलो गुलावा आया है माता ने बुलाया है जलो गुलावा आया है माता ने बुलाया है जलो गुलावा आया है माता ने बुलाया है जलो गुलावा आया है माता ने बुलाया है सारे जग में एक ठिकाना सारे गम के मारों का सारे जग में एक ठिकाना सारे गम के मारों का रस्ता देख रही है माता अपनी आग के तारों का रस्ता देख रही है माता अपनी आग के तारों का मस्त हवाव का इक जोंका ये संदेशा लाया है जलो गुलावा आया है माता ने बुलाया है जै माता दी कहते जाओ कहते जाओ तु मत देखो अपने पाओ के चालो को तु मत देखो अपने पाओ के चालो को जिसने जितना दर्द सहा है उतना चेन भी पाया है चलो बुलावा आया है माता ने बुलाया है जर्माता दी वैश्नो देवी के मंदिर में वैश्नो देवी के मंदिर में लोग मुरादें पाते हैं और रोते रोते आते हैं हस्ते हस्ते जाते हैं रोते रोते आते हैं हस्ते हस्ते जाते हैं मैं भी मांग के देखूं जिसने जो मांगा वो पाया है चलो बुलावा आया है माता ने बुलाया है कर दो कर दो कर दो दो जो दो भी मैं भी ता इक मा हूँ माता माही मा का पहचाने मैं भी ता इक मा हूँ माता माही मा का पहचाने बेटे का दुख क्या होता है और कोई क्या जाने है उसका खून मैं देखो कैसे जिस मदूद पिलाया है चन्नों गुलावा आया है मता ने गुलाया है चलो गुलावा आया है बुलाया है वो प्रेम से बोलो जै मता दी वो जै मता दी पैशनो रानी अंबे कल्यानी जै मता दी माभूली वाली माशीरों वाली जै मता दोली भर देती जै मता दी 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 कि नपयर में ते आपटते ही तो जा पर दिए हैं मीजैं कि अभादरा, हूचा जो आ एट आपते हैं Mr. Apesh, हांकि तो क्वख जाएट आप से पांप एट आप पांपोटे हैं तो लिए पांप न वाया तरा हैं मुझा एंगा कि एकट शुलिए बसे जाएटे हैं और मेहनस से अपनी ड्यूटी निभाओगे आइवल ट्राइ मैं बेस्ट केरी ओन थैंक यू सर ओई लालेदी जान मालिक मकान यह राइस महिने का किराया वोचे पंदरा साहल से वह यह सी रूपया वो खबीष ना दोम दोम को माकान से निकल सकता है ना डिल से बिरादर एक काम करो तुम यह माकान खरीद लो खरीद लू हाँ क्यों मजाग करता है मजाग नहीं करता बिरादर खोचे कोडियों के बहुत देगा निकल 30,000 रोपया बंजर लेंड लारट अरे लेंड लाट तो हम पैदाशी हैं मुलका बटवारा हुआ लेंड वहां रह गया लॉड यहां गया पर सब तो एक ही तमन्ना है लादा को लेंड लीडी बनाना इंशाल्ला पर जैसे लोट्री लगी मान लेकर पहुंच जाओंगा तब तक लालेदी जान किराई से काम चलाना पड़ेगा खुदा आफिस बावी जन खुदा आफिस कि इसका तार है बहु उनका तार है वह आ रही है अन्वर आ रहा है कब आ रहा है इत पर आ रही है माशाल्ला पूरे एक साल बहुत अपने अन्वर को देखूंगा पहले घर की हालत तो देखिए वह आएंगे तो क्या कहेंगे कहीं धब्बे पड़े हुए हैं तो कहीं जाले लटक रहे हैं अरे तुम फिकर ना करो बहु आते वेक मजदूर ले आउंगा आपको तो खर्चे का बहाना चाहिए दो कम्रोबा तो घर है इसकी विसाफ सपाई आपसे नहीं हो सकती माशाला अच्छी खासी खुराख है आपकी आते वक्त मजदूर नहीं जाड़ ले आईएगा अरे आप खड़े क्या है उठाए जिबाद चक्की बंद हो गई तो भूगे ही सोना पड़ेगा हमेशा कौन सा पेट भर खाना देती है हाई डैड नमस्ते डैड़ी अरे चंदर तुम बहुत दिनों में नदर आए डैड़ी इनको पढ़ने से फुरसती नहीं मिलती ब्रिलेंट को है बेठवाट चंदर तुमसे कितनी बार का है अपने घरवालों से हमें मिलवाओ बस डैड़ी एक दो दिन में बस हमेशा यही कहते रहते हैं हाँ डैड़ी इसकी अच्छी तरह खबर लीजिए देखो चंदर मेल मिलाब से तालुकात बढ़ते हैं तुम अभी चाओ और अपने पिताजी से कहो सारे परिवार के साथ वो कर रात का खाना हमारे साथ यह मेरी रिक्वेस्ट भी है और आडर भी अंडर्स्टेंड आओ कर दो रेनु यह मेरी माँ है नमस्ते जीती रहा हुआ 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 है रेनु मेरे पिताजी है और और यह है सेट लक्षमी नरायन जी की एक लौती सा पुत्री जी अच्छे है जी वह मैं डैडी ने चंदर से कहा चंदर मुझे कहा और मैं आप सबसे कह रहीं कि में डैडी ने कर रात के खाने पर आप सब को बिलाया है तर देनु से कह दो कि आपने डैडी को जाकर ये कह दे कि अवतार किशन ये कह रहे थे कि कल वह अपने पूरे परिवार के साथ खाने पर तश्रीफ ला रहे हैं अने का मज़ा वेठी है कि अव्तार किशंगी आपने जिस मुसीबस से अपने लड़कों को पढ़ाया लिखाया उन्हें गाविल मनाई यह हिंप आप इसे हिम्मत कह लीजिये हाप इसे वर्स कह लीजिये मैं तो इससे मुहपत कहता हूं मैं इस महभबत की कदर करता हूँ अवतार किशन आपने बहुत कुछ कर लिया अब कुछ मुझे भी कर लिए जाता हूँ चंदर की सारे जिमनदारी मैं उठा लूँ उसके मैनेजमेंट का कोर्स ट्रेनिंग कारोबार यह सब आप मुझे छोड़ दीचे यह समझे उसकी तरफ से आपको मुक्ति मिल गई मैं मैं आपका मतलब नहीं समझा मैं दामाद और बेटे में फरक नहीं समझता है तेनू मेरी इकलौती बेती है चंदर यहां रहकर मेरा घर मेरा कारोबार सब समाल लेगा तो आप उसे खर्जाए बनाना चाहते हैं जी नहीं मैं उसका भविशे बनाना चाहता हूँ बहुत बहुत शुक्रिया सेड़ जी चंदर का बाप अभी जिन्दा है यह आप क्या कह रहे है अफ्तार किशन अपने बल पर जीता है आपकी अमीरी कावार उसकी गरीबी पर कभी नहीं चल सकता आप अपनी छूटी में में आकर एक बहतरीन मौका खो रहे हैं बाद में आपको पस्तानब लेगा पस्तावा जरूरत मन को होता है सेड़ आफ़ार किशन सेड़ तुम अपनी दॉलर से जिसे खरीदना चाहते हो उसकी पेशानी पर लिखाए not for sale दॉलर सब कुछ खरीच सकती है लेकिन मैं अपनी दॉलर हर्गिस नहीं बेचूगा पिता जी एक बात साफ साफ सुन लो सेट रेनू मेरे घर में बहु बनकर आएगी चंदर इस घर में घर जवाई बनकर नहीं रहेगा मस्ते हाँ हाँ जानता हूं दौलत बहुत बड़ी चीज है लेकिन बर्खुरदार उससे बढ़कर रिस्ते और जजबात हैं जो बजार में नहीं बिखते लक्षमी नरायन भी सोचता होगा किस खर दिमाग से वास्ता पड़ा है पिताजी आपने भी कुछ जादे कह दिया मेरा ख्याल एक तरह से अपने उनकी इंसल्ट किये इंसल्ट कुछ भी कहिए पिताजी है तो वह बहुत बड़े आदमी अरे बड़ा आजमी तो वह होता है जो दूसरों को छोटा नहीं समझता अभी तुम बच्चे हो इन बेडियों के पंजे चिपे हुए हैं रहा तुम्हारे प्यार का सवाल अरे अपनी मा की तरफ देख इसका बाप दस लक्षमी नरायन खरी सकता था लेकिन ये सब को छोड़ चाड़ कर चली आई अगर देनू का प्यार सच्चा है तो वह भी चल लेकिन तुझे कोर्स करवा कर छोड़ूंगा पहले उपर वाले पर भरोसा है फिर इस हाथ पर अज़े और अटार ये खटारा की दर से उठा कर ला है अपनी किसमत के कबार खाने से बंदी कड़ा इसका घरेगा क्या बाबा जी रमेश को तुम मैंने काम काज पर लगा दि अचनर की उसे मैनेजमेंट का कोर्स करवाना वो मैं करवा के छोड़ूंगा ये मेरी जिन्दगी का आखरी इंतियान है अंदीग्रा इसका तो अखा हड़ी पसली टुटेला है इसकी हड़ी पसली मैं अपने पसीने से जोड़ूंगा इसमें जान डालूंगा ब्रैंड न् इतनी महरवानी कर दीजिए इस गिराज में थोड़ी सी जगा दे दीजिए दिन में आपका काम करूंगा रात में अपना अरे तो मना किस ने किया है शौक से करने दिख रहा भीजिए आठara unfa ही तुपका है शी जगार का रात में अरे लगा रात में अरें भादरनेल में भीजिए आर ने कर दोड़ी आdag रात में इतनी में अरे दिर सक्था रात में रात में आधका का रात में अरे दंदyए अğinbesondere झाल झाल शौन टेर्ग एपू झाल झाल दक्टर, मेरा हाथ, मेरा हाथ, डक्टर, मेरा हाथ को क्या हो रहा, डक्टर? डक्टर, मुझे अपसोस है, यह हाथ हमेशा के लिए बेकार हो गया है नए! यह क्या हो गया, किसके नजर लग गई? बस अपनी नजर लग गई, बहुत काम करता था ना, चलो छुट्टी हो गई रोड मत पगली, एक बाजू चला गया, तो क्या हुआ, मेरे तो दो दो बाजू है, एक रमेश, एक चंदर, अरे इनके हो तो हमें किस बात की चिंता है? रोड मत रादा उम्मच से काम ले आपके लिए घड़ी, पर्फ्यूम्ज, साडियां मेरी बहन के लिए कुछ नहीं लाए? उनके लिए भी दो साडियां लाया हूँ और मेरे भाई के लिए? भाईजान के लिए ये सूट का कपड़ा ये किस के लिए है? सुवेदा, अब्बू के लिए शेरवानी का कपड़ा ले आया था अच्छा किया ले आये, अब बाम्या खुश हो जाएंगे तुम नहीं लाओगे तो होर कौन लाएगा? अनवर मियां अरा भई अनवर मियां, कहा हो? लो भई ये फात है कि मिठाई है तुमारे आने की मननत मानी थी ना तुम आगया वह खुदा बड़ा इत्मिनान हुआ पड़ी मुद्दत के बाद सुकून मिला है सुकून मिल गया ना? अब तक तो आप गाटों पर चल रहे थे, अंगारों पर सो रहे थे आपको मेरी कसम जी भरकर मेरी शिकायत कर दीजे अपने बेटे से कह दीजे कि मैने आपको भरबेट खाना नहीं खिलाया दिन रात नौकरों के तरह आप से काम लिया, कह दीजे, कह दीजे ना हाँ, हाँ, बिल्कुल यही किया है तुमने, नौकर बनाके रख दिया अन्वर, इस दिन से तुम गय हो ना, इस आउरत में जीना हराम कर दिया है मेरा हाँ, हाँ, बाप बेटे मिलकर मुझे कर दो हला, कलीजा ठंडा हो जाएगा खुदा रसूल गवाह है, अपने बाप से बढ़कर मैने इन्हें समझा मगर, मगर इसका सिला क्या मिला देखते क्या हो, चोटी पकड़कर मुझे घर से बाहर निकाल दो ना अबू, यह बिचारी दिन रात आपकी खिदमत में लगी हुई है और उसी को भला बुरा कह रहे है बड़े अपसोस की बात है मुझे आपसे यह उमीद न थी चलो, जवेड़ा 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 ऐलै किर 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 तो मुझे बद अची लेगती कर दो कर दो कर दो कि आई आए बावा जी थाइब जी नमस्ते नमस्ते एक दिगड़ा सब ठीक चल रहा है दिगड़ा तू गराज शे क्या गया बड़े राउनक चाले बावाजी कि लोग दुनिया से उठ जाते हैं लेकिन दुनिया की राउनक कम नहीं होती कहिए कैसे आना हुआ डिक राइव नियुज शे गुड नियुज? गुड नियुज? दीकरा, तारा प्राविटेन्स फंड़ पंडर अजारा आने तारा खाम करता वगर अग्सिदेंट हैो एना कम्पंसेशन वी सजारा आने तारी खडारा गाड़ी जो तुन्ने बना वी सजावी तुफान मेल बनाई ओपन वी सजारमा वेशी ना की वी सजारमा सच बाबाजी आँ आँ सब मिलके थया पंचाओं नजार आपको मेता जी आले ये सब मेरे हैं तारा छे मा मा मैं तुझे भूल भी जाओं लेकिन तु मुझे एक पल के लिए नहीं भूलती एक ही जटके में सारे सपने पूरे कर दिये ऐसा मालो माल कर दिया कि जिन्देगी बर की चिंता ही नहीं रही चंदार मैं ना कहता था कि मैं तुझे कोर्स करवा के छोड़ूँगा है रमेश ये ले आज ही खान चाचा को पकड़ तीस सजार दे और घर के कागजाद बनवा ले अगर देख रिजिस्ट्री मेरे नाम नहीं अपनी मा के नाम कराना है रादा मुबारको अरे मुबारको आज तु लेंड लेडी बन गई पावा ये खुशी को मैं ऐसे नहीं जाने दूँगा इसे ऐसे नहीं छोड़ूँगा अरे इसे बड़ी धूम धान वालाइगा मैं अरे इसे बड़ी धूम धान वालाइगा मैं उपर वाले तेरा जवाब नहीं कब दे क्या दे हिसाब नहीं तेरी महरवानियों का जवाब नहीं उपर वाले तेरा जवाब नहीं कब दे क्या दे हिसाब नहीं जवानियों दॉपर वाले मुझे को बीवी का प्यार दिया जन्नत जैसा घरबार दिया हर हाल में खुश रहता है तू तर्या की तरह बहता है तू तू नहीं तू नहीं आप में अरे दो बेटों का भाप में इससे बड़ा कोई खिताब नहीं उपर वा दे तेरा जवाब नहीं कब दे क्या दे हिसाब नहीं वो उपर वाले तू एक हात से लेता है ... तू सौ हाथों से देता है तू एक हाथ से लेता है तो सौ हाथों से देता है इस दिल को दिये अर्मान बड़े मुझ पर है तेरे एहसान बड़े कुछ लोग है चूतों को रोते कुछ लोग मुझ के पाउं नहीं होते मेरा हाल इतना खराब नहीं उपर वाले तेरा जवाब नहीं कब दे क्या दे हिसाब नहीं कुछ वाले तेरा जिनना पिजना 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 कारीफ करूं तेरी कैसे कड़की में भेज दिये पैसे हिम्मत का मुझे पैगाम दिया बेहनत का मुझे इनाम दिया सुख सुख साथी है दुनिया में तुलो कलियों की बगिया में काटे भी है सिर्फ गुलाब नहीं उपर वाले तेरा जवाब नहीं कब दे क्या दे हिसाब नहीं तेरी महरबानियों का जवाब नहीं उपर वाले तेरा जवाब नहीं कब दे क्या दे हिसाब नहीं वो भरो भाले तेरा जे क्या जब आफरो वाले तेरा जब नहीं का जब नहीं आफरो वाले तेरा जो उव्हाब नहीं जोलो म ईय, हाँ. चलो बच्चों, शुरू करो, शुरू करो कैसे समय लेटता चला जाते हैं, पता ही नहीं उचता है इतने से रमेश को लेके माता की दर्शन करने गए थे आज अपना रमेश 25 वरस का हो गया है लेकिन तुमने मेरी मानी हुई मननत अभी तक पूरी नहीं होने दी अपनी ही दौर धूप में लगे रहे अरे अब तो ना दौर है ना धूप है फुरसत ही फुरसत है जब को निकल पड़ते हैं रमेश जी पिता जी आज अस्टमी के दिन तुमारी मां के दिल में यात्रा का ख्याल आया है लगता है माता का बुलावा आया है एक कामकर आज अनिवार है सुमवार की सुपर-फास की दो टिक्टे लिया अच्छा पिताज तुम कुछ भी कहो मैं एक पैसा भी देने वाली नहीं अगर उने सेर सापाटी का इतना ही शौक है तो अपना बंदबसकुत कर ले रमेश दिखवी सिट कैसा है आज ही तयार होकर आया है It's beautiful अच्छा पीजी यह बाबुजी का कोट रख लो वहां बहुत ठंड होगी ना तुझे तो बस हर वक्त अपनी बाबुजी की चिंता लगी रहती है रमेश पीटे सुबह कितने बज़ेगी गाड़ी है पदर जी वो मैं क्यों मैं टिक्टो का बंदोबस नहीं कर सका क्यों वो इसों का इंतजाम नहीं हो सका इंतजाम नहीं हो सका हाँ माम बड़ी कोशिश की बैंक से भी एडवांस वांगा लेकर नहीं मिला अरे ऐसी कुन से हजारों की जुरूरत थी मा तुम तो जानती हो चंदर अभी पढ़ रहा है और पिता जी के पास भी काम नहीं रहा बस घर का सारा खर्चा एक मेरी तंखा से चल रहा है अरे रमेज ठीकी तो कह रहा है हम अगले साल चलेंगे नहीं बाबुजी जब एक बार मैं में विचार धार लिया है तो जाना ही चाहिए नहीं तो अप्शकुन होगा बाबुजी आप ही के चर्णों की धूल से मैंने दाखारा में कुछ पैसे जमा किये हैं आसर रुपय हैं मैं ले आता हूँ सेवान मेरे बच्चे तेरा इतना ही कहते ना समझ लिए हमारी यात्रा पूरी हो गए पीजी मेरे बच्चा असलाम आलेकुम आलेकुम आसलाम रसीद मियां आलेकुम अदावर्जे चाचा जान जी तेरा वर्खुडार कहो खैरियत है ना सब खैरियत है चाचा जान एक दस बीस हजार रुपय का छोटा सा काउंट हमारे बैंक में भी खुलवा देते तो अमा पहले क्यों नहीं बताया आपने खैर कोई बात नी कली खुलवा देंगे हमें कहीं पूछने जाना है क्या बहुत बाश्यूक्यआपे है अमप आपान लगग गए क्या लग तो गए है लेकिन देब नाहीं अच्छा अच्छा तो सुनाएये फिर कौन किसके करीब होला अपना अपना नसीब होला याद करेला जब अजीज कोई दर्द दिल के करीब होला सूछान आभा वा वो इसे पर याद आ आगया जा आर्थ किया ए 근़ा इर्साद क्या सुछा है क्या इश्क ने जहना है वह वह वाह क्या हुस्छान ने समझा हैं क्या इसकन जहना है हम खाकनशीनों की ठोकर में जमाना अभाव वाह वाह आफ द गुट सी अरे हो गाड़ एक का हो यहीं तो हूं गारे आपना अन्य भी है अपना पास लगा अपना भेटता किस का रही है आपके आशिरवाद से मैं पास हो गया चंडर ये मेरे लिए को बहुत बड़ी खुशकबरे नहीं यह तो तुम्हारी कामियाभी की शुरुआत है मेरी दिली खायश है तुम्हें हायर स्टडिस के लिए अमेरिका में चुब अमेरिका मगर तुम अकेले नहीं जाओगे रेनों भी तुम्हारे साथ जाएगी दुनिया की हर खुशित तुम दोनों के कदमों मोगी पढ़ाई और हनीमून दोनों एक साथ डैडी मैं आपकी इन महरबानियों को कभी नहीं बुला सकता हूँ कि बर्खुवरदर कि जिंदगी में कुछ पाने के लिए कुछ खूना भी परके आऑब दुनिया हमें कोई किसी की बारे में नहीं सोचता है इंसान को खुद अपने बारे में सोचना पड़ता नहीं न्युँरे, पीर कुंग नstar एक तरफ स्टेटस, पोजीशन, फ्यूचर और दूसी तरफ, तुमारी फैमिली तोनो मेंसे जिसे चाहो, चुनलो चॉइस इस यूर्स क्या, तु घर छोड़के चला जाएगा माज, हर आदमी को हक है अपने बारे में सोचने का अगर मैं अपने लिए सोच रहा हूं तो इसमें बुरा ही क्या है मैं अपना भविश बना रहा हूं मगर, मगर, तु तो हमारा भविश्य है, बेटा अपना खून जला जला कर तुझे बढ़ा किया इस काबिल बनाया कि लोगों की नजर तुछ पर पढ़ने लगी और तू, हम ही छोड़के चला जाएगा अपने बाप की गुर्बानियों का ये सिला देगा गुर्बानियों आप लोगों ने मेरे लिए किया ही क्या है मुझे लिखाया पढ़ाया, स्कूल कॉलिज की फीज दिये, किताबों का खर्चा उठाया ये ये तो हर माबाप का फर्ज होता है ये ही किया है आपने और क्या किया है क्या कहरा है तू इतिक किह रहा हूं मै ambassadors कैति आप लोग चाहते क्या है ये माबाप भी का शर्वा ही रहीत से जानेता मा विशांहते की पेटा। ये ऊपने अपनीकी अपन्यदीन किया नीयका थी मां तू तो सब कुछ छोड़कर चली आई थी ना यहां तुझे क्या मिला बदले में चूला चक्की धुआ बालों में सफेदी आ गई यह बरतन माशते माशते दो साड़ियों में तुमने पूरी जिल लगी का चुपके चुपके नहीं रादा नहीं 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 रादा चुद्ध ठीक ही तो कहता है हम लोगों ने किया ही क्या है वहीं किया है जो हर माबक अपनी उलाज के लिए करते हैं क्या ही क्या है जल्ड़, जल्ड़, जल्ड़ रादा, रादा, रादा एलादा, रादा अवतार किशिन जी आप अवतार किशिन नहीं एक बाप बिखारी बनके आपके दरगाजे पड़ा है सेडशी यह आप क्या कह रहे हैं कुछ परिशान से नज़र आ रहे हैं कहिए मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूं मुझ गरीब पर इतनी दिया करो कि मेरा बेटा मुझे देतोओ देखो अवतार किशिन तुमको जो कुछ भी कहना चंदर से जागे हैं मैं बाप बेटे के बीच में आप आ गए हैं मैं उन अमीरों में से नहीं हूं जिनki दौलत बैंक और लॉक्रों में बंद है मेरी तो चलती फिरती दौलत मेरी ओलाद है आपने उसे भी तुजोरी में बंद कर दिया अवतार किचल मुस्विबतों के पहाड तूटे पर मेरी हिम्मत नहीं तूटी लेकिन आज ओलाद की मान में मेरी कमर तोड़ दी दुनिया के लेकिन किसी के सामने अपना हाथ नहीं फेलाया आज तुम्हारे सामने अपनी जोली फेला रहा हूं सेड़ जी इस विरान गोद में मेरी बारी साल की कमाई डाल दो मैं जिन्देगी बर तुम्हारा इसान नहीं भूलूँगा मुझ पर छूटा इल्जाम मत लगा अवतार क जाए तुम्हारे बेटे को बांद के नहीं रखा है चंदर तुम अपनी मर्जी से यहां हो मैंने तुम्हार साथ कोई जोर दबर दिखती नहीं की तुम चाहो तापने बाप के साथ जा सकते हो चल वेटे चल वेटे घर चल मैं तुझे लेने आया हूं मैं अब उस नर्क में वापस नहीं जाओंगा मुझ पर न सही अपनी मापर तो तरस खा चल के देख तुसी तेरे बगर उसका क्या हलो गया कैसी मा कैसा बाप मेरे लिए तो दोना मर गए तरे तोना मुझे घर टेल से ठा हुझे तोना मो आपका खाता बंद कर दिया है कहत रहे कि अगर पिताजी को सिग्रेट दो तो पैसाओ नहीं से लो अगर टी को सिग्र दो दो तो पिताजी को सिग्रेट अगर अगर पिताजी को सिग्रेट ग्रहु थो तो पाता है बाबुजी आप उधर चले गए और यहां बीजी की तबियत एकदम खराब हो गई बाबुजी क्या हुआ बस बैठे बैठे बेहोश हो गई मैं तो घबरा गया मैंने दोड़ के डॉक्टर को बलाया उसने जब दावा इंजेक्शन दिया तब जाके तबियत संपली कादा कैसी हो अब शादी पर गया थे हां कया था कवाल है पताजी अब शादी पर नहीं आए वहां पर सब लोग आपका इंतजार कर रहे थे यह लक्षमी नराहिन जी ने आप दोनों के लिए बेज़ा है मेरे कमरे का ताला किसने तोड़ा मैंने तोड़ा भावी क्यों तोड़ा पीजी की तबियोत अचानक खराब हुए और आप लग तो घर में थेने तवा के लिए घर में एक पैसा भी नहीं था तो और तुने ताला तोड़ के पैसे निका लिए दो कोड़ी का छोक्रा तेरी यह हिमत आप लोगों ने से सर पर चरा रखा है आज पैसे उठाएंकर गहरे चुरा कर भाग जाएगा अगू इसने कोई चोरी नहीं की ताला तोड़कर पैसे निकालना चोरी नहीं तो और क्या है बाभी आपके पचास रुपए मैंने लिया है सुबह होते ही पोरिस्ट आफिस से निकाल कर देतोंगा अपनी आउका तो देख कमी ने बाभी रुप क्यों गए मारिये मारिये देखो रमेश दो कोडी के नौकर के लिए बहु पे हाद धा लिया यही इससत रह गई हमारी सेवक को माफ करते बहु इस सभागी ने जो कुछ किया मेरे लिए किया इतनी कौन सी तवियत खराब हो गई थी आपकी हम तो आ ही रहे थे हमारे आनी तक आप मन नहीं जाती रमेश एक बार घर की शांती बिगर जाए तो फिर वो बिगरती ही चली जाती है देखो बटा अब तुम कमाते खाते हो इसलिए अपने रहने का इंतिजाम कहीं और कर लो क्यों मैं चाहता हूं कि तुम लोग भी चाहन से रहो और हम लोग भी चाहन से रहें इसलिए चितनी जल्दी हो सके यह मकान खाली करतो खाली करतो हमें निकालने वाले आप कॉन होते हैं इस मकान का मालिक इस मकान के मालिक आप नहीं मैं हूँ रमेश ये क्या भकरी है वो पता जी मकान के रिजिस्ट्री मैंने मां के नाम नहीं सुधा के नाम करवा दी थी जाबाश बेटे शाबाश ये तुने बहुत अच्छा किया एक बेटे ने सीने पे चुरी मारी तूसरे ने पीठ में मकान किसी के भी नाम हो इससे क्या फरक पड़ता है पता जी आप आप जब तक चाहें यहां रह सकते हैं रमेश मैं मरने से पहले मरना नहीं चाहता अरे मैं तो मरने के बाद भी जिन्दा रहना चाहता हूं चल रादा चल रादा चल इस वक्त मेरे पास सिर्फ पांसर रुपए हैं मैं भवान के सौकंत खाता हूं बाकी के दोसर रुपए बहुत जल दे दूगा अरे वाह धरम खाता खोल रखा है सेट जी ने पहले पूरे पैसे लाओ खोली की चावी मिलेगी सेट जी मेरे माबाप के पास सर चुपाने के लिए कोई जगा नहीं है मुझ गरीब तरस खाये सेट जी मुनेम जी चावी दे दीजिए बहुत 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 थन्यवास सेट जी आपका यह उपकार मैं कभी नहीं भूल सकता कभी नहीं भूल सकता कर दो कर दो कर दो कर दो क्या सोच रहो है कुछ नहीं अब सोचने के लिए रखा ही क्या मेरी तुछ समझ में नहीं आता है आगे क्या होगा अरे अच्छा ही होगा अरे पगली और लाद दोखा दे गई तो क्या मेरा तुजुर्बा मुझे कभी दोखा नहीं दे सकता मैं कारीकर हूं मेरा हाथ में वजार आजाए ना अपनी किसमत खुद तलाश लूगा मगर वजार कहां से लाओगे मैं भी यही सोच रहा हूं नहीं नहीं रादा नहीं मैं पहले ही तेरा करज़दार हूं बुरे वक्त में यही चीज़ें काम आती हैं औरत का बुरा वक्त उस वक्त आता है जब उसका सुहाग उजर जाए लेकिन मैं मैं जिन्दा हूं तू फिकर्मत कर तू फिकर्मत कर सब ठीक हो जायगा सब ठीक हो जाएका हमें सब्सक्राइब दिरहो पना ग्टारी दो, बना भी थे समय थी कि भी सकते हैं. है कि अच्छ नाम क्या है चीप बहादुर सिंग यह फिर लैंने कुछ गया नहीं नहीं मैं तो अभी आया हो एक मर्तबा कुन देकर पैसा बना लिया हो बोलता है अच्छ वाई यह फिर अच्छ वाई यह मारता इसको देखो इन लोगों ने खुन देना धना बना लिया है साला लोग इसमें से का जुआ केलता है शरापीता है सेवक दीक्रा यह सब क्या है अब जी मैं आप जी बागजी यह दो कि मैं का लाई हो सेवक यह तु सब कहां से लाई है जी जी वो तुमने चोड़ी की यह पापजी में चोड़ी नहीं की कि दो तेरे पास पैसे कहां से अयह मैं पूור तरह पास पैसे कहां से आय मैं पूछ holiday थैचके हाँ कि अ इस के पहर कर उसक मैं नहीं ऐ हैं दूर रुघ मेरी नजरों से नहीं और तार नहीं अचंदर से पैसा मांग कर नहीं ला ये जूट बोलता है आजो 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 नहीं देख ये बार नहीं अगरीब दो बार अपना खून बेज कर ये सब समार ला है मुझे माफ करते सेवक मुझे माफ करते बेटे मुझे माफ करते सेवक तुने मेरी कोक से जनम क्यों नहीं लिया थे पीजी जेवा करते है जिन्दगी माच उडाने का नाम है जिन्दगी यारों की जवाली का नाम है जिन्दगी माच उडाने का नाम है जिन्दगी यारों की जवाली का नाम है जाने माच उडाने जिन्दगी नहीं नहीं ये जिन्दगी तो मेहनतों का नाम है वक्त है बहुत ही कम और बड़ा काम है वक्त है बहुत ही कम और बड़ा काम है जिन्दगी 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 मुझा जाए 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 कितने खुशियों के सपने है यारों वो सारे अपने है रमका किसी पेगानी का नाम है जान दे बयान दे जिन्दगी केसा ये रिवाज है दुनिया की सराए में पेड जला धूप में लोग बैठे साए में पेड जला धूप में लोग बैठे साए में जाए कर दो कर दो कर दो हग प्यार का आज अदा कर दू कुझ पे जान फिदा कर दू हग प्यार का आज अदा कर दू कुझ पे जान फिदा कर दू जीना, योही मर जाने का नाहे, जाने, बयाने, जिन्दगी मलता है आदमी सौबार जनम लेता है हिम्मत की दोख से अवतार जनम लेता है हिम्मत की दोख से अवतार जनम लेता है जिन्दगी मैं भाव अचैना, आया ने मैं तु अच्ट जाफ साम हाण अच्छा वाई हम लोग चलते हैं अच्छा के बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइ अच्छा भीक है कि opened all कि अजब एडिश euro कब से हुआख दून रहा हुआ आप लिघों को अखराइज मेलेगाइ कर और यह सब क्या है किसलिए है यह कि माँ माँ जब हम मौझूद थो पिदा जी को इस तरह से काम करने की क्या जरूरत है हमारे होते हुए आप लोग इस तरह से जोपड़े में यह मैं नहीं देख सकता यह क्यों नहीं कहते हैं तुम्हे जोपड़े को आपने अमीर दोस्तों के महल के सामने नहीं देख शकते हैं और इस जोपड़े में आममूली को थिन थापए और बाप तुमारी इज्जत की चादर नहीं में ठ personnage पिदाजी आप ये क्या कह रहे हैं मैं सच कह रहा हूं तुम मुझे देख कर दर गए लोग क्या कहेंगे सेट लक्ष्मी नरायन का दामाद इस फटीचर बाप का बेटा है जो स्कूर डाइवर और पाना लेकर फुटपाग पर बैठा है पिदाजी ऐसी तो कोई बात नहीं है सिर्फ यही बात है अपना ये जूटा चैरा मेरे सामने से ले जाओ इसके अंदर की पच्छूरती मैं देख चुका हूं चले जाओ हूं चले जाओ हूं चले जाओ हूं चले जाओ हूं हूं कि अग्या फिफ्टी रुपीज प्लीज मुफ्ट की मजदूरी करना मैंने बंद करती है हूं चले जाओ हूं चले जाओ हूं चले जाओ हूं चले जाओ रादा, रादा, सेवाख, रादा, मुझे मेरी मंदिल मेल गया मुझे मेरी मंदिल मिल गया, मुझे मरी मंदिल गया इस नवे कार्बुरेटर को बना कर, Mr. आउतकि ने पेट्रोल की प्राबलम को काफी हटक सौल्व किया है एक गाडी जो एक लिट्र पेट्रोल में दस किलो मेंटर चलती थी अब इस नवय कार्बॉरेटर के साथ पंदर किलोमेटर चलेगी इस अग्रेट अचीवमेंट, मिस्टर अव्तार किशन्द हम आपको बहुत-बहुत मुबारक बात देते हुए आपके इस कार्बॉरेटर को अप्रूब करते ही और से रेजिस्ट्रेशन के लिए रिखमेंट करते ही थेंकियू सार, थेंकियू वही मच्छ करते ही झाल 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 शादी की सालगीरा मुबारक हो तुम्हें भी वर्सों के बाद तुम्हेरे चेहरे पे खुशी देखकर आज मैं बहुत खुश हूँ दादा सबसे बड़ी खुशी तो इसकी है कि हमारे साथ साथ हर साल हमारे प्यार की उमर भी बढ़ती जा रही है तेक मैं तेरे लिए क्या लाया हूँ कंगन मेरी कंगन मैं तु समझी थी इसमें हीरे मोती जवारात होगे लेकिन किशन आज के दिन तु मुझे इतना कीमती तोफा दोगे यह मैं सोच भी नहीं सकती थी इसे जमाने ने चीन लिया था रादा आज मैं इसे जमाने से चीन लाया हूँ बगली, यह तो तेरा असल है सुठ तो मुझे चुकाना है रादा अ जनलगी के हर मोड पर तुने मुझे कुछ ना कुछ दिया है कभी कुछ मांगा ही नहीं कभी जरूरत ही नहीं पड़ी वक्त आएगा तो मांग लूँगी मैं उस वक्त का इंतजार करूंगा इस वक्त खाना आपका इंतजार कर रहा है चलिए सेवक जी बाबुजी यूनिवर्सल ट्रेडिंग कंपनी का आर्डर पूरा हो गया जी बाग जी डेबल शुप चल रही है परसा तो खो जाएगा और रेडियेटर की कंप्लेन आई थी मार्केट से उसका क्यों वह वह खराब माल जो था ना वह आपस मगवा लिया और उसके जगे नहीं बेज़ती है हर वक्त काम की बात कम से कम खाना तो इत्मिनान से खा लिया करो इत्मिनान से तो खा रहा हूं सेवक वह कपूर साब का जो कॉण आपको जी बस बहुत हो गया जितना चाहा था उससे कहीं ज्यादा भगवान ने हमें दे दिया अब आराम करो अरे पच्पन बरस में तो गवर्मेंट पी रिटायर कर देती है रिटायर तो आदमी को उस दिल होना चाहिए जब उपर वाले का बुलावा आजाए प्रॉप जी जी देपटका आजाए ड्यूटी फुल सुधा तेरे टेस्ट का जवाब लेहें यहां डेकुरेट किया है घर को पहचाना ही नहीं जाता कमी तो सिरफ दो चीजों की है एक वीडियो और एक कार मेम साब वो भी आजाएंगी ताब खाना लग गया है चलिए आए आए बैठिये आए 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 लो यार तुम भी शुरू करो ना ले रहो मिस्टर रमेश एक्सक्यूस भी आईए मिस्टर तनेजा वो हमारी इंस्टॉल्मेंट का क्या हुआ जी वो इस महीने आपको जरूर पहुंचाएगी आप हमेशा वादों पर टाल देते हैं और बड़े मजे से हमारा फ्रेज फरनीचार और टीवी इस्तेमाल कर रहे हैं ये ठीक बात नहीं है मिस्टर रमेश वो क्या है कि कुछ उल्टे सीधे खर्चे आगए थे वरना तो आप समझते हैं मैं आप से बार बार कहते हुए अच्छा नहीं लगता आप इतने बड़े बाप के वेटे हैं ये आपको शोवा नहीं देता है वेल मिस्टर निजा तोंट वोई आपको आज के बास किसी शिकायत का मौखा नहीं में लेकर इससे प्रॉमिस ठीक है राम राम मालिक कोपाल मुझे बेहत अफसोस है कि हमारी फैक्टरी में काम करते वग्त तुमने एक पाउंख हो दिया एक पुर्जा खराब हो जाए तो सारी मशीनरी बिगड़ जाती है इस हाथसे से मैं गुजर चुका हूं इसलिए तुमारी इस कमी को अच्छी तरह से महसूस करता हूं आपने एकना कह दिया मेरे लिए यही बहुत है कोपाल कंपनी की तरफ से जो तुमारा हक बनता है वो तो तुम्हे मिले गाई मैं अपनी तरफ से तुम्हें तीस हजार रुपय देता हूं तीस हजार रुपय यह सब मेरे है मालिक बहु अभिनाश देखा कितने द्यालू है मेरे मालिक कितना बड़ा दिल है इनका वो जपा हज को माला माल कर दिया अभिनाश यह रुपय बुरे वक्त में काम आएंगे इन्हें संभाल कर रखना नहीं गोपाल नहीं ऐसी गलती मत करो अपने हाथ से अपने पाउं पर कुलहरी मत मारो यह दुनिया बड़ी जालिम है बड़ी बेरहम है यह तुम्हारी दूसरी टांग भी काट कर फैंट देगी गोपाल खुन के सहारों से यह बैसाकी का सहारा ज्यादा मजबूत है सारी गोपाल मुझे तुम्हारे जात्ती मावने में दखल देशन का कोई हक नहीं है मुझे माद कर दूँ मुझे माद कर दूँ हमारे प्रोडेक्ट्स उनसे कहीं ज्यादा सुपीर हैं फिर हमें कमदामों बेचनी क्या जुरूत है इससे तो हमें बहुत ज्यादा नुक्सान हो रहा है शर्मा तुम जिसे नुक्सान समझ रहे हैं वो मेरी सिंदगी का सबसे बड़ा फाइदा है लक्षमी नारायनन कंपनी और चंदर इंटरनेशनल का नाम मार्किट से मिटा दो चाहे इसके लिए हमें कोई भी कीमा चुकानी पड़े जी डारी चंदर यह अपने ओर्डर्स प्रडर्स कैंसल के हो रहे है बाल बेरिंग्स पेस्टन रिंग्स क्लास प्लेट्स कल सारे मुक्में की मांग थी यह भी क्यों नहीं है जी वो क्या बात है डैड़ी अवतार एंटरप्राइज हमारे कॉंपूटिशन में हर जगह अपना माल बहुत सस्ते में बेच रहा है अरे कासी हीले कलकता हीले पटना ही लैला तोहरी लचके जब का मर्या सारी दुनिया ही लैला जाराम जी कि सेड़ जी सेड़ जी कहकर गाली मत दो रामदुलारे तोस्तों का मजाक नहीं उडाया करते यह नहीं मेरा ब्रैंड खाते में लिखतू हूं धैन रोतार भीया तुम तनिकों नहीं बदले हम लोग हमेंसे तोहर चर्शा करत रहें के देट सहिधो यह क्या कर रहा है दडादा म्याके हुआ में उनकी ठवेश issus उनकी तभियक खराब है तो तुझे क्या चलों बॉठ यहा से बदमाश उनके गंदे कपड़े धो रहा है तो क्या वामी अब भी तो अपने गंदे कपड़े उनसे दुलाती है बद्तमीज बच्चे पर हाथ उठाते तुम्हें शरम नहीं आई शरम आप आनी चाहिए आज आप इस मासुम बच्चे से अपना मेल धुला रहे थे कल इसे चोरी करवाएंगे भीग मंगवाएंगे अन्वर मैं अपने बच्चे पर इनका मनुस्ताया कभी नहीं पढ़ने दूंगी अल्ला कसम आंसे इस घर में या तो मैं रहूंगी या यह रहेंगे अबू बस बहुत हो गया अब हमें चैन से रहने दीजिए खुदा के लिए आप अपना बंदोबस्त कहीं और कर लीजिए अन्वर मैं कहां जाओंगा तेरे स्वाब मेरा इस दुनिया में कौन है मुझे अपने घर से मत निकाल बेटे मैंने इस घर के लिए क्या कुछ नहीं किया कपड़े दोए बरतन मांजे जाड़ी जटका किया भूका रहा बहु की गालियां सुनता रहा अगर मैंने घर की बात कभी बाहर नहीं जाने दी इस घर का भर्म बनाए रखा मुझे मत निकाल बेटे मैं कल सड़कों पर मारा मारा पिरूंगा तो लोग यह नहीं कहेंगे यह रशीद है लोग कहेंगे यह अनवर का बाप है अनवर का बाप गन की सत्मा मादार में मत लेजा बेटे अनवर बेटे मुझे इस घर से जब मुझे निकालना अपने कंधे पर निकालना अपने नदर लोग तो गराशना आज तुमारी नदरों से भिंगर गया तार तक अनवर के ओगा तार तक अनवर के ओगा थोड़े से खालीजे भाई साथ नहीं भावी मुझे से खाया नहीं जायागा प्रशीर एक तुने वाले तो खालो नहीं आतार दिलकुल भूक नहीं है अलग से नहीं उतरेगा कालो रशीद नहीं तुम्हें मेरी दोस्ती की कसम है इस धर्ती पर जाने कितने अपदार किशन है कितने रशीद है यह एक समस्या है एक मसला है एक समस्या है दोस्तो यह सराय या नात आश्रम नहीं है यह अपना घर है हमारा घर है चसबाती रिष्टों का एक ठीक आना है यह उन लोगों के लिए है जो रिष्टे नातों के भीड में रहते हुए भी अकेले हैं यह घर उन लोगों का नहीं है जो जमाने के ठुकराय हुए है बलकि यह घर उन लोगों का है जो अपनों के ठुकराय हुए है यह क्या जुल्म है कि जो लोग जिन्दगी भर की महनत और तजुर्बे समेट कर रिटायर होते हैं उन्हें एक नाकारा पुर्जा समझ कर हैक दिया जाता है तेल मौजूद है मगर चिराग बुजा दिया जाता है हम यह चिराग फिर से जला देंगे आप लोग अपनी हिम्मत समेटिये जीने की तमन्ना पैदा कीजिये और आगे बढ़िये यारो उठो चलो भागो दोरो मरने से पहले जीना ना छोड़ो हो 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 यारो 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 उठो चलो भागो दोरो यारो उठो चलो भागो दोरो मरने से पहले जीना न छोड़ो यारो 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 उठो चलो भागो दोरो यारो उठो चलो भागो दोडो मरने से पहले जीना न छोडो यारो इन जवानों से हम इन जवानों से कम नहीं है ये हम से हैं इन से हम नहीं है इन के भरम को बस आज तोडो यारो यारो उठो चलो भागो दोडो मरने से पहले जीना न छोडो यारो बैठे हो क्यों तुम बन के अनाडी कितने पुराने तुम हो खिलाडी कितने पुराने तुम हो खिलाडी अर खेलो खेलो न ऐसे मैदान छोडो यारो यारो उठो चलो भागो दोडो मरने से पहले जीना न छोडो यारो कितने तुम हो खेलो ये फैसला हमने कर लिया है मांगे भला क्यों हमने दिया है मांगे भला क्यों हमने दिया है सर को उठाओ, सर को उठाओ, मत हात जोडो मरने से पहले जीना न छोडो यारो भॉँए ये सब हो थाओ आव ये सब हो दो उँप समझ में न हारा यह जंदर क्या वात है आज फैक्ची में को नजर नहीं आ रहा चुटी है गया जी नहीं सारे वक्स काम छोड़ कर चले गए काम छोड़ कर चले गए यूँ उन्हें दूसरी जगह डबल तंखा पर रख लिया गया डबल तंखा डबल तंखा कों दे रहा जी पिता जी यह है जी अहां नहीं है अई ऐसी कोई बात निए मैं चीक चार बजे पहुंच जाओंगा नमस्ते अटार कुछंद जी किसी को भी बगएर अपाइंटमेंट के मेरे पास क्यों बेच देती हो है अवतार कुछंद जी आपने मुझे पैचाना नहीं लक्षमीना राइन जी मैं भला आपको कैसे भूल सकता हूँ आज आप बहुत परेशान नजर आ रहे हैं कहिए मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ अवतार कुछंद जी आपने मेरा सब कुछ शिल जी मार्केट से मेरे नाम तक बढ़ा थी बिजनस के असी मार मारी के मेरी कमरी तोर सी किसी का फाइदा किसी का नुक्सान किसी का नुक्सान किसी का फाइदा किसी का नाम दुनिया है लक्षमी नरायन आज आपने मेरे फैक्टरी भी बंग करवाती है। मेरे सारे वरकर्स मेरा सारा टैलेंट मुझसे चीन दिया है। टैलेंट। टैलेंट तो तुमने भी कभी किसी का चीन दिया था। लक्षमी नरायन। पिता जी मैं भरबाद हो जाऊंगा। उस बिजनिस में मेरा भी खुन पसीना लगा हुआ। कम इसकम मेरे फ्यूचर के बारे में तो सोचिये। मुझे किसी के फ्यूचर से कोई दिल्चस्पी नहीं। Mr. Chandakrishan, आज हर आदमी को अपने बारे में सोचने का हक है। अगर मैं आपने बारे में सोच रहा हूँ तो इसमें बुरा ही क्या है। Don't waste my time, आप लोग जा सकते हैं। अपने बारे में आपने अपने बारे में दोता है। इंस्पेक्टर साहब। हर तरह की चान्मीन के बाद ये बात साबित हो चुकी है। कि रमेश ने बेंक के 50,000 रुपए गवन किये हैं इस्पेक्टर साफ, यह सब गलत है मैंने कोई गवन नहीं किया सर, मैंने कोई गवन नहीं किया, सर इस्पेक्टर साफ, मैं, मैं बेखासूर हूँ इसका फैसला अदालक करेगी यह अदर अर्राष्ट, मिस्टर रमेश, सर, तुकर रम सर तुन यहाँ माजी में लुट गई, हम पर मुसीबतों का पहार तूट पड़ा बैंक बालों ने हमारे साथ दुश्वनी की उन पर गवन का जूटा इल्जाम लगाकर उन्हें गरिफ्तार करवा दिया क्या रमेश, गरिफ्तार हो गया सुना आपने चंदा आउं इसमें ताजिब की क्या बात है वो बेकसूर है उन्हें फसाय गया है उन्हें बचा लीजी पिताजी बर्नो चेल हो जाएगी हम कहीं के नहीं रहेंगे यहां मुझ्रिमों का साथ देने वाला कोई नहीं रहता तुम वलत दर्वाजे पर आयो माजी, अब आपी कुछ कीजिए समाना देकर अपने बेटे को बचा लीजिए आँ में साथ राधा राधा तुम जमानत नहीं दोगी तुम्हें मेरी कसम है राधा तुम जमानत नहीं दोगा तुम जमानत नहीं प्रहा तुम पावा जी, ये बात मेरे और आपके बीच है ठीक, शिर्दिक्रा, रमेश की जमानत मैं कल सवेरे दे दूँगा, परने पहसों की क्या जरूरत है? जरूरत है, मुझे रमेश पे कोई बहरोसा नहीं। और फिर बावा जी, मैं ये जमानत रमेश के लिए नहीं लादा की वज़े से दे रहा हूं। मैं, मैं आपची जिन्दगी को रोते हुए नहीं देख सकता। तुकराम जी, लमेश के शिंगो छोड़ दो। पच्छा साप। धैंक्यू, इंस्पेक्टर। इट्सालाइक। बावा जी, आपने जु समाने देकर हम पर अहसान किया है। उसे हम जिम्की भर ने भूल सकते हैं। अपनों से तुगयर अच्छे है। बावा जी, आप सच में तेशता है। मैंने कुछ नहीं किया दिख रहा। साब उपर वालीनी महरबानी छे। आओ, चालो। आओ। रशीदर्वसाब है। वो यहां नहीं रहते। तो फिर कहां रहते। उफो, क्या बात है। जी वो, जो उनका पांच साल से प्रॉविदेंट का केस चल रहा था। वो जीत गए। साथीस हाजार पांच सो रुपय का उनका ड्राफ लाया ह। साथीस हाजार पांच सो? अरे भाई साथ, आप बाहर क्यों खड़े हैं। अंदर आईए, अंदर परशिफ लाईए। अजी सुनते हो। क्या जुवेदा। वो अबबा मिया का केस नहीं चल रहा था। प्रॉविदेंट फन वाला। वो हम जेत गये। अल्ला ने हमारी नमादे दुआया कुबूल कर ली। भाई साथ, आप बुरा मत मानिये का। वो बात ये है कि रोज कोई न कोई अबबा मिया को परेशान करने चला आता है। इसलिए मैंने कह दिया कि वो यहां नहीं रहते। तो फिर बुलाई होने। अल्ला वो अभी अभी खाना खाकर बाहर गये हैं। बस वो शाम तक लाट आएंगे। चीक है, मैं शाम को आजाओंगा। आप दुबारा आने की तकलीफ क्यों करते हैं। आप ये द्राफ मुझे दे दीजिए। मैं उनका एक लाटा बेटा हूं। और मैं उनकी एक लाटी बहू हूं। माफ कीजिएगा, ये सरकारी मामला है। मैं ड्राफ्ट आपको नहीं दे सकता। ये सब तुम्हारी वजय से हुआ। मैं पूछती हूं जगडा किस घर में नहीं होता। इसका मतलब ये तो नहीं कि भूलकर ही बैठ जाओ। तुम्हारा फॉर्द नहीं धाग क्योंने मना कर ले आते। अल्ला तौबा अल्ला तौबा खुदा ऐसा नलाइक बेटा किसी को ना दे। ना जाने अबम्यक किस हाल में होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया रामलाली। इसमें शुक्रिया कि क्या बात हरशी साब। ये तो आपकी 35 साल की महनत का फल है। जो आपको मिलना ही चाहिए था। अच्छा तुम्हें चलता हूँ। खुदा हाफिस। खुदा हाफिस। अरे शद्दू, अरे तुम यहां कैसे आ गया है। अपू और अमनी आपसे मिलने आया है। आदा बर्जे। असलीन अब्बा मिया। क्यों मिया। यहां कैसे आ गया है। खैरियत तो है। अब्बा मिया। आप घर से क्या गये। खैरो बरकत चली गई। अबू, अगर हमसे कोई गुस्ताख ही होगी हो, तो दर्गज़र कीजिए। अल्ला की मार पड़े मुझ पर। एक भी लवज मुझे जला कटा निकले। तो जुबान खीच लिजेगा मेरी। खुदा रसूल का वास्ता देती हूँ। गुसा तुक दीजिए और अपने घर चलिए। आटा पिचाने के लिए। कपड़े धोने के लिए। जिड़किया खाने के लिए। अबू, खुदा की कसम खाता हूँ। जूटी कसम मत खा। क्यामत के दिन सुर कम होगा तेरा दन मुरीद। जो रुका खुलाम। इस औरत के पीछे दिन दुनिया दोनों ख़ाब कर डाले। अबबाविया। बंद करो ये मगर मच के आंसू। जवेदा बेगम मैं सब समझता हूँ। ये पैसे का क्रिश्मा है। मेरा ये प्राविडन फन तब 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 तुमारी आँखों से टबक रहा है। पैसा नहुआ हड़ी हो गई। भू सुंगते हुए चले आए। कान खोल कर सुन लो एक फूटी कौडी भी नहीं दूँगा। या ला इतने पत्थर दिलना बनो अपाम। वो रशीद अहमद मर गया जो तुम्हारे टुकणों पर दिंदा था। और हां एक बात याद रखना खुदा न करें। अगर सद्दू मियां बड़े होकर तुम दोनों को घर से निकाल देना। मेरा नाम लेकर यहां आजाना जगा मिल जाएगी। खुदा अफेज। आपका इंटर्व्यू ले लिया है। हम लेटर के जरीए आपको खबर कर देंगे। थैंकि सार। गुद मॉर्निंग सार। गुद मॉर्निंग। आपका नाम। रमेश कृषिन। एज। 26 साल। क्वालिफिकेशन। बहिमानी। तोखे बाजी। मकारी। जार्ज साजी। रवन। पिता जी। मिस्टर गुपता, इस नौकरी के लिए हमें इतना काबिल और इतना ज्यादा पड़ा लिखा आदमी नहीं चाहिए। पिता जी। पिता जी। चंदर। ये क्या। रमेश भाई आजकल मुसीबत में है, मैं उनकी मदद करना चाहता हूँ। इनकी मदद अगर करना ही है, तो जाओ, अपने खून-पसीने की कमाई से करो। हमारा पैसे कोई खेरात का नहीं, कि इन भीकरियों में बाटते फिरो। रेनु, इनकी बेज़ती करते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती। शर्म तुम्हें आनी चाहिए। अब तुम चोरी भी करने लगे। रेनु, तुम हद से बढ़ रही हो। हद से मैं नहीं, तुम बढ़ रही हो। प्लीज, आप अमारी वज़े से आपस में मत लड़ी है। रेनु, बहिन, हम तो अपना समझ कर तुम्हारे पास आये थे। मुझे अपनों से सक्त मफरत हो गई है। निकल जाहिए यहां से। मैं आपकी सूरत भी नहीं देखना चाहती। चाहिए। रेनु, यह तुमने अच्छा नहीं किया। बहुत अच्छा किया। सबान बंद कहा आपनी। बहुत देर से मैं तुमको बरदाश्ट कर रहा हूँ। हमारे टुकडो पर पलना है। तो तुम्हे इस से भी जादा बरदाश्ट करना पड़ेगा। यही गलती मैंने चाहिए। तुम्हारे बाप के पास चार पैसे क्या अपने आपको भूलिए। हमारे जीने के तमाम रास्ते बंद करते। और उसके जम्जार तुम हो। लेकिन ड़ी इसमें मेरा क्या कसूर है। कसूर हलके खुंका है। तुम्हारे कमीने बाप ने जी सुलूक हमारे साथ किया है। उसे देखते हुए, मुझे धक्के मारके तुम्हें घर से बार निकल देना चाहिए था। लेकिन मैं कमदफ नहीं। ऐसा नहीं करूँगा। फिर भी तुम जाना चाहो तो जा सकते हो। दर्वागा खुला है। आओ भी। अचाहिए दो लक साबून की टिक्या एक क्रिम की शीशी और एक टूथपेस्ट। माफ करना रमेश बाबू पहले पिछला हिसाब चुपता कर दें। पूरे तीन महीना हो गए। चार सो पचास रुपिया उधार चाहँड़ गवा है। रम दुलारे मैं यह कर्जा उतार दूआ है। विश्वास करो। विश्वास का तो जमाने नहीं रहा बाबू जी। आजकल मेरा हाथ जरा तंग है। तो यहां कौन से फैक्ट्री लगी है। छोट सा धंधा है। अगर हमार इसनाद में उधार करें लागे ना तो समझ जाओ कि सारा धंदा चोपट हो जाई। लेकिन राम दुलारे मैं राम दुलारे अभे कहूं पैसा उधार देवाला नहीं है। जरा हालात क्या बदल गए कि तुम्हारी आखें बदल गए। भूल गए। इनी हातों से हजारों रुपया ले चुके हो। अरे तो इनी हातों से मालों तो उठाए हो कोई दान पूर नहीं कियो रमेश भाबू। तुमने भी को एहसान नहीं किया है। आज बुरा वक्त आया तो उधार देना बंद कर रहे हो। यह कोई शराफ है तुम्हारे। अरे तुम कितना सरीफ हों हम खूब अची तरह जानत हैं। अरे भूल गए ओ दिन जब तो अरे बाप पर बुरा समय आवा रहा। और तुम ही रहो जोनके सिगर्ट के खाता तक बुनकर आई दिये रहो। राम दूलों रहो। तुम खाताः ते में और आण तरह जा रहर। ऌर रहो। झाल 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 विश्ण इन्ही माफ करते हैं माफ अपनों को किया जाता है मैं उनने भूल चुका हूं मैं नहीं भूल सकती मेरे बच्चे मेरे साथ रहेंगे यह नहीं हो सकता है क्यों नहीं हो सकता तुम्हारी नजर मेरे मानमार यादा कुछ नहीं मैं कुछ नहीं कर सकती मैं पूछती हूं तुम्हारे दुखदर्द का साथ ही कौन था मैं थी अपने कलेजे पर पत्थर रखता तुम्हारे साथ-साथ चलती रहे पलट कर भी नहीं देखा अपने बच्चों की तरफ एक तसलित है कि जहां भी है सुखी है लेकिन आज वह दुखी है बेगर हैं बेसाहरा हैं हर तरफ से तूट चुके हैं के सुलाद का मातम कर रही हो जो माबाप के दिल का नासूर बन गए वो मेरे घर में नहीं रह सकते हैं यह घर मेरा भी है मेरा भी कुछ अधिकार है तुम्हारा अधिकार मेरे शरीर पर है मेरी आत्मा पर है हर जगा तुम हो लेकिन तुम्हारी ममता के लिए मेरे पास कोई नजर नहीं आता इतने कठोर मत बनो वो अपने किये पर पच्टा रहे हैं और पच्टावे के एक आंसु से सारे गुनाब भगवान भी माफ कर देता है मैं भगवान नहीं हूँ कि कि तुम में एक दिन कहा था कि मैंने जिन्दगी में तुमसे कुछ नहीं मंगा मैंने कहा था वक्त आगया तुम मांग लोगी और तुमने कहा था मैं उस वक्त का इंतिजार करूँगा हाँ चुब वक्त आगया है किशन मेरी जूली में ममता डाल दो किशन किशन इतनी रात होगी अभी तक आफिस में हो हाँ कर बारियो रादा आज में शायद करनी आसकोंगा मेरी बहुत जरूरी मेटिंग चल रही है कर दो किशन स्टोल खुचा खुर एंग कि रट कर दो कर दो कर दो कर दो कि इस तुफान में तुम यहां आज कोई तुफान मेरा रास्ता नहीं लोग सकता तुम घर क्यों नहीं आ रहे है वक्त नहीं मिल रहा काम बढ़ गया है काम बढ़ नहीं गया काम बिगड़ गया है किशन यह बहाना यह गुस्सा किसे दिखा रहे हैं मुझे मुझे तुम तो जानती हो रादा मुझे गुस्सा कभी नहीं आता आ जाता तो अच्छा था मुझे हाथ उठाकर अपनी दिल की भड़ास तो निकाल लेती है ठंड़क पढ़ जाती मुझे लेकिन अंदर ही अंदर क्यों चला रहे हो यह क्या कह रही हो रादा मैं अपने से जादे तुम ही जानती हूँ बच्चों का साथ दिया तो तुमने मेरा साथ छोड़ दिया कितनी बड़ी सजा दे रहे हो मुझे मेरे बिना एक पल भी नहीं गुजारते थे आज पूरे चार दिन हो गए और मैं चार दिन से अंगारों पे लेट रही हूँ मेरे कोई परवा ही नहीं सारे नाते तोड़कर अपना अधिकार छोड़कर यहां चले आए किशन मैं तो तुम्हारे साहरे जी रही हूँ तुम्हारे पास बहुत साहरे है राधा ममता ने मेरे पाउं क्या जखड़ लिये कि तुम्हारे दिल में कांटा चुप गया और उसी को लेकर बैठ गया यह क्यों नहीं सोचते कि मैं किस तो राहे पे खड़ी हूँ जिधर भी जाती हूँ अधोरी रह जाती हूँ मेरे विपता सुनके तो पत्थर भी पिगल जाता लेकिन तुम तो पत्थर भी नहीं हूँ एक बेजान आत्मा हूँ प्यार, महबत, जजबात, कुछ भी नहीं तुम्हारे सीने में दिल ही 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 नहीं आपलस, आपलस, आपलस आपलस इतर कि अटार अटार दिग्ड़ा अधिये बावजी केम रादा अतर क्यासे सुट हा रादा सब ठीक यह न बावाजी जब हम आपके पस थे तो बहुत सुखी थे लेकिन अब अब अफ्तार वो नहीं रहा पिलकुल पदल गया अज वो मुझे भी भूल किया नहीं नहीं सुवाद करें शिरादा आवतार अपने आपको भूल सकता है पन तेरे को नहीं यो राज मेरे को हमेशा याद रहेगी और फिर बावाजी मैं यह जमानत रमेश के लिए नहीं रादा की वज़े से दे रहा हूं मैं मैं अपनी जिन्दगी को रोते हुए नहीं देख सकता कुछा नहीं जमाना आपने हालो पीजी, मेरे जल्दी आईए, बावशी को दिल का दोरा पड़ गया है मुझे माफ कर दो किशन, मुझे माफ कर दो रोते नहीं पगली, मैं तो ठीक हूँ रादा अज तक मैं ट्यूटी पे था लगता है रेटायर होने का वक्त आगया है ऐसा मत करो किशीद ऐसा मत करो लगता है लगता है लगता है लगता है राधा तुमसे मेरी एक ही बिंती है कि मेरे बाद हर शहर में अपना घर जैसा केंदर बनवा कर मेरे सपनों को पूरा करना मैं अपनी जैदाद में से दो लाक रमेश किशन और दो लाक चंदर किशन को देता हूं इसलिए नहीं कि वो मेरे बेटे हैं बलकि इसलिए कि उनके सलूख ने मुझे एक नया रास्ता एक नई इतिशा दिखाई सेवक जिसमें सारी जिंदगी बिना किसी स्वार्त के मेरी सेवा की मैं उस पर एक बोज और डानना चाहता हूं अगर मुझे कुछ हो जाए तो मेरी चिता को अगनी सेवक देगा पाबुजी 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 ये सारी दुनिया है आती जाती जीवन है दूला दुनिया बराती रुखसत करो मुझे को फस के साथी जाने दो मुझे को बस हात छोड़ो रोके कसम तुम मेरी न तोड़ो जाने दो मुझे को बस हात छोड़ो यारो करो झाल ये जान झाल झाल झाल